हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एडुटेरिया चैनल पे। November माह के इस करंट अफेयर्स के वीडियो में मैं रोशन कुमार आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। वीकली सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम November माह के महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को देखेंगे और ये November माह का जो पहला part-1 होगा जिसमें हम 50 प्रश्न देखेंगे और part-2 में भी हम 50 प्रश्न देखेंगे आगे वीडियोज़ में। तो चलिए शुरुआत करते हैं part-1 की, part-2 को अगले वीडियो में देखेंगे। पहला प्रश्न है, पब्लिक अफेयर सूचकांक 2021 के अनुसार 18 बड़े राज्यों में किस राज्य ने शासन प्रदर्शन में जो है शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? According to the public affairs index 2021, which state has topped in governance performance among 18 major states, यानी 18 मेजर स्टेट में कौन पहले स्थान पर है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी केरल। केरला इसमें पहले स्थान पर है। बेंगलुरु स्थित जो पब्लिक अफेयर्स सेंटर के द्वारा जारी सूचकांक में 18 बड़े राज्यों में केरला को पहला स्थान मिला, वहीं छोटे राज्यों में सिक्किम को पहला स्थान मिला। यदि बात करें यूटी यानी केंद्र शासित प्रदेशों की, तो पुदुचेरी को उसमें पहला स्थान मिला है। आपको तीनों बातें याद रखनी है कि पब्लिक अफेयर सूचकांक 2021 में बड़े राज्यों में केरल पहले पर है, छोटे राज्यों में सिक्किम पहले स्थान पर है और यदि बात करें यूटी की, तो यूटी में जो है पुदुचेरी को पहला स्थान मिला है। तो ये भी आप याद रखेंगे इन दोनों बातों को भी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय सशस्त्र बलों के लिए किस बैंक ने वीर नाम से रुपे क्रेडिट कार्ड जारी किया है? तो वीर नामक रुपे क्रेडिट कार्ड किस, किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है भारत के आर्म फोर्सेस के लिए? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी दोस्तों, कोटक महिंद्रा बैंक। आप देख रहे होंगे कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा एक वीर नामक जो है एक रुपे क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया गया है और ये पूरी तरह से डिजिटल है। कोटक महिंद्रा बैंक ने जो है वीर रुपे क्रेडिट कार्ड जारी करने के लिए एनपीसीआई के साथ समझौता किया है और कोटक महिंद्रा के द्वारा रुपे नेटवर्क पर पेश किया जाने वाला पहला क्रेडिट कार्ड है वीर क्रेडिट कार्ड, जो दो प्रकार में उपलब्ध होगा और ये कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट कार्ड होगा। तो ये सब सुविधाएं हैं इस क्रेडिट कार्ड की जो कि भारतीय सशस्त्र बलों के द्वारा बस सशस्त्र बलों के लिए कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा शुरू किए गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा जो है वीर नामक जो है एक क्रेडिट कार्ड की शुरुआत की गई है। ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग के लिए साइन करने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बन गए दोस्तों? यहाँ पे पुरुष होगा क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग, ऑस्ट्रेलिया में जो टी ट्वेंटी लीग आयोजित किया जाता है उसमें साइन करने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी जो बन गए हैं उनका नाम है Unmukt Chand. Australia T twenty Big Bash League में पहली बार किसी भारतीय पुरुष क्रिकेटर ने साइन किया है, उनका नाम है उन्मुक्त चंद। और उन्मुक्त चंद ने अपनी कप्तानी में भारत को अंडर 19 वर्ल्ड कप में विजेता बनाया था। तो ये आप याद रखेंगे कि उन्मुक्त चंद भारत के पूर्व अंडर 19 वर्ल्ड कप जिताने वाले खिलाड़ी हैं, बैट्समैन हैं और ये ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग में साइन करने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं।
जलवायु परिवर्तन के चुनौतियों पर विचार विमर्श करने के लिए कॉप 26 वैश्विक जलवायु सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। Where was the COP 26 global climate summit organise to discuss the challenges of climate change? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी, यानी कि यूके के ग्लासगो में। यूके के ग्लासगो में जो है दोस्तों इस वर्ष कॉप 26 का आयोजन किया गया। अगला कहाँ किया जाएगा? तो वह शर्म अल शेख मिस्र में उसका आयोजन किया जाएगा कॉप 27 का। तो ये भी आप याद रखें कि कॉप 27 का आयोजन मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित किया जाएगा। कॉप 28 जो आयोजित किया जाएगा ये भी आप याद रखें, यह जो आयोजित किया जाएगा यूएई में आयोजित किया जाना है, इसकी घोषणा की गई जा चुकी है। बात करते हैं कॉप 26 में क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें रहीं उनको लेकर के। तो इसमें जो है भारत के प्रधानमंत्री द्वारा जो है पांच घोषणाएं की गई, जिसे पंचामृत कहा गया है। पंचामृत की घोषणाएं की भारत के प्रधानमंत्री ने। पहली थी कि 2030 तक भारत अपनी non fuel fossil energy capacity को 500 गीगावाट तक पहुंचाएगा और दूसरा है कि 2030 तक 50% ऊर्जा जरूरतें नवीकरणीय ऊर्जा से भारत प्राप्त करेगा। 2030 तक कार्बन एमिशन में जो है एक बिलियन टन की कमी करेगा। 2030 तक जो है भारत अपनी अर्थव्यवस्था में जो कार्बन इंटेंसिटी है उसमें 45% से भी कम करेगा और 2070 तक जो है नेट ज़ीरो का लक्ष्य हासिल करेगा। ये पांच घोषणाएं हैं, आपको याद रखनी है, क्योंकि हो सकता है पूछ दे, इसी को प्रश्न बनाकर पूछ दे कि कॉप 26 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जारी घोषणाओं में कौन सही नहीं है। तो इसमें पहले आपको ये याद रखना है कि चार घोषणाएं 2030 के लिए है और एक घोषणा जो है वह 2070 के लिए है। 2070 में भारत जो है अपनी नेट ज़ीरो के लक्ष्य को प्राप्त करेगा। यदि 2030 की बात करें तो 2030 में भारत 500 गीगावाट जो है नवीकरणीय ऊर्जा उत्पन्न करेगा और नवीकरणीय ऊर्जा जो है वह कुल ऊर्जा का 50% होगा। एक बिलियन टन कार्बन उत्सर्जन में कमी करेगा और अर्थव्यवस्था में जो कार्बन इंटेंसिटी है उसमें 45% से भी कम करेगा। ये घोषणाएं की गई है भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। वर्तमान में भारत के विद्युत नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री जो हैं उनका नाम है आर के सिंह। आर के सिंह भारत में जो है वर्तमान में नवीकरणीय और नवीन और विद्युत ऊर्जा मंत्री हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2021 के तहत निम्न में से किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया? दोस्तों कुल 12 व्यक्तियों को इस वर्ष जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। पहले इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, अब इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद जी के नाम पर रख दिया गया है। इसमें से P Neeraj Chopra, P R Sreejesh, Pramod Bhagat और भवानी देवी ऑप्शन में है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन डी। भवानी देवी जो इनका संबंध तलवारबाजी से है उन्हें नहीं दिया गया है इस वर्ष का मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। बाकी अन्य तीन व्यक्तियों जिन जिसमें से नीरज चोपड़ा एथलेटिक्स से, पी आर श्रीजेश हॉकी से, प्रमोद सावंत जो है सॉरी प्रमोद भगत जो है वो पैरा बैडमिंटन से है।
यहाँ पर देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन जो है, कुल बारह व्यक्तियों को दिया गया है। नीरज चोपड़ा एथलेटिक्स, रवि कुमार दहिया कुश्ती, लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाजी, पी आर श्रीजेश हॉकी, अवनी लेखरा का संबंध पैराशूटिंग से, Sumit Antil para athletics, Pramod Bhagat para badminton, Krishna Nagar para badminton, Manish Narwal para shooting, Mithali Raj cricket, Sunil Chhetri football और मनप्रीत सिंह हॉकी। आपको विशेष रूप से ये याद रखना है कि जिन्होंने जो है ओलंपिक में इस बार मेडल्स जीते हैं उनको इस वर्ष दिया गया है ज़्यादातर, और पैरा ओलंपिक में सभी जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं उन सबको दिया गया है। तो पाँच सौ हो गए गोल्ड मेडलिस्ट, और ओलंपिक में दो आपको याद रखना है, एक मिताली राज, एक सुनील छेत्री। ऐसे करते करते आपको याद रखना है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में के तहत 35 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार जो है इस वर्ष दिया गया है। आपको याद रखना है कि मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर ही 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने 1000 मेगावाट की पाकल दुल जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किस नदी पर किया है? तो इस on which river was 1000 megawatt Pakal Dul hydro electric project inaugurated by energy minister R K Singh. इसका ऑप्शन है मरुसुदर नदी, रावी नदी, सतलज नदी और व्यास नदी। आंसर है मरुसुदर नदी। जम्मू कश्मीर में मरुसुदर नदी पर जो है पाकल दुल जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन हमारे भारत देश के जो ऊर्जा मंत्री है आर के सिंह उनके द्वारा किया गया है। मरुसुदर नदी चिनाब की सबसे बड़ी सहायक नदी है। पाकल जल विद्युत परियोजना 2030 तक 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा के लक्ष्य को पूर्ण करने में मदद करेगी। थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि 2030 तक जो है 500 गीगावाट जो है अक्षय ऊर्जा उत्पादन करने का लक्ष्य रखा गया है। उसी को प्राप्त करने में यह जो परियोजना है जिसका उत्पादन क्षमता 1000 मेगावाट है वह इसमें लाभ पहुंचाएगी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किस भारतीय बैंक ने पेंशन भोगियों के लिए पहली वीडियो जीवन प्रमाण पत्र सेवा शुरू की है? Which of the following Indian bank has launch first video life certificate service for pensioners? अभी तक क्या होता था दोस्तों, पेंशनर्स को नवंबर माह में जाके बैंक पे अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना पड़ता था। पहले ये था कि वहाँ पर जाके करना पड़ता था, अब है कि सी एस सी के सेंटर से आप अपना जीवन प्रमाण पत्र लेकर के वहाँ जमा करते हैं। लेकिन अब पहली बार यह शुरू किया गया है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अब आप अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। तो वह बैंक है S B I, State Bank of India के द्वारा यह शुरू किया गया है। भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने पेंशन भोगियों के लिए पहली वीडियो जीवन प्रमाण पत्र सेवा की शुरुआत की है। इस नई सुविधा में पेंशन भोगी अपने घरों से वीडियो के माध्यम से अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकेंगे। एसबीआई की स्थापना जो है 1 जुलाई 1955 को की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। तो दिनेश कुमार खारा जो है वर्तमान में एसबीआई के अध्यक्ष है, इसे भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कोविड नाइन्टीन एंटीवायरल गोली जिसका नाम है मोलनुपिरवीर को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है?
Which of the first country in the world to approve the COVID nineteen antiviral pill जिसका नाम है मोलनुपिरवीर? वह देश है दोस्तों ब्रिटेन। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। ब्रिटेन ने कोरोना के इलाज के लिए मर्क फार्मा द्वारा विकसित पहली एंटीवायरल गोली जिसका नाम है मोलनुपिरवीर के सशर्त उपयोग की मंजूरी दी है। और ब्रिटेन पहला देश है जिसने इस गोली को इलाज के लिए सही माना है। अभी तक आप देख रहे होंगे कि कोविड नाइन्टीन के लिए जो है वैक्सीन दिया जाता है इंजेक्शन के रूप में, और एंटीवायरल जो एक गोली है जो कि मर्क फार्मा के द्वारा विकसित किया गया है उसकी मंजूरी दी है ब्रिटेन ने, और ऐसा करने वाला वह पहला देश बन गया है। आगे बढ़ते हैं, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है? Which word has been declared as the word of year 2021 by Oxford English dictionary? इसका आंसर है दोस्तों option A vax. Oxford English dictionary O E D की ओर से हर वर्ष वर्ड ऑफ द ईयर का चयन होता है। वर्ष 2000 के लिए वैक्स का चयन किया गया है। वैक्स एक लैटिन शब्द है, लैटिन शब्द वेका से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गाय यानी कि काऊ। तो आप इसका याद रखेंगे कि ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी ने जो है इस साल जो वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है वह शब्द है वैक्स। काफ़ी चर्चा में रहा इस साल जो वैक्स, इसलिए यह वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया। हाल ही में कोविड कोविड के खोजे गए नए वेरिएंट जिसका नाम है B point one point one point five two six, इसका नाम क्या दिया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा? What is the name given by W H O to recently discovered B point one point one point five two nine variant of COVID nineteen? इसका आंसर है दोस्तों, आप जानते होंगे काफ़ी भारत में नहीं पूरी दुनिया में भी चर्चा में है, उसका नाम है ओमिक्रॉन। ओमिक्रॉन यह वायरस का स्ट्रेन है कोविड नाइन्टीन का नया, जो कि काफ़ी खतरनाक माना जा रहा है। इस वायरस को सबसे पहले दक्षिणी अफ्रीकी में अफ्रीका में पता चला, दक्षिण अफ्रीका में इसका पता चला। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा गया। वेरिएंट ऑफ कंसर्न यानी चिंता का ये एक वेरिएंट है सबसे ज़्यादा। भारत में ओमिक्रॉन का पहला मामला जो है वह कर्नाटक में देखा गया। यदि बात करें विश्व की, तो विश्व में जो ओमिक्रॉन से जो डेथ हुई थी सबसे पहले ब्रिटेन में हुई थी, ये भी आप याद रखेंगे। फिक्की के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed the new director general of FICCI? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए अरुण चावला। अरुण चावला इसका आंसर है। Industry chamber federation for Indian chamber of commerce and industry FICCI के जो है के स्थापना 1927, यहाँ पे इंडस्ट्री चैम्बर हटा दीजिए दोस्तों। Federation of Indian chamber of commerce and industry FICCI की स्थापना 1927 में हुआ और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। संजीव मेहता जो वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष है और दिलीप चुनोय जो है फिक्की के वर्तमान में महासचिव है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि वर्तमान में संजीव मेहता जो है वह फिक्की के अध्यक्ष हैं। फिक्की की स्थापना 1927 में, मुख्यालय दिल्ली में, और फिक्की के महानिदेशक जो है वह अरुण चावला है।
अगला प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्यों के लिए समर्पित विश्व का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किस देश ने लॉन्च किया? Which country has launch the world first earth science satellite dedicated to the sustainable development goals? Answer है इसका चीन। चीन ने जो है सतत विकास लक्ष्यों पर जो है अपना पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह को लॉन्च किया है। तो इसका उपग्रह का नाम क्या रखा गया है दोस्तों? गुआंगमू। गुआंगमू इस उपग्रह का नाम है, जिसे Chinese academy of science C S A के द्वारा बनाया गया है और इसे लॉन्ग मार्च सौ सिक्स से लॉन्च किया गया। गुआंगुम उपग्रह एस डी जी सैट इसका नाम है, जो वास्तविक है, उसे गुआंगुम चाइना में कहा गया है। दुनिया का पहला अंतरिक्ष विज्ञान उपग्रह है जो सतत विकास लक्ष्यों के लिए जो संयुक्त राष्ट्र 2030 का एजेंडा है वो सेवा के लिए समर्पित किया गया है। चीन के द्वारा विकसित किया गया है। इसका नाम है S D G sat one. आप समझ रहे होंगे सैटेलाइट वन है और एस डी जी के लिए यानी कि सतत विकास लक्ष्यों के लिए समर्पित है। चीन में इसे कहा गया है गुआंगमू। कई प्रश्न इससे बनाए जा सकते हैं कि विश्व का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जो कि एस डी जी के लिए समर्पित है किस देश ने लॉन्च किया? चीन। नाम क्या है? तो S D G sat one. चीन में इसे क्या नाम दिया गया है? तो गुआंगमू। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सरदार पटेल लीडरशिप सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है हाल ही में? Where was the Sardar Patel leadership centre inaugurated recently? Option है मसूरी, देहरादून, सूरत, वाराणसी। तो दोस्तों इसका उद्घाटन जो है वह मसूरी में किया गया है। केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जो है लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकेडमी लपसना में जो है मसूरी, जहाँ मसूरी में राष्ट्र को समर्पित सरदार पटेल नेतृत्व केंद्र का उद्घाटन किया। वही जो सरदार पटेल लीडरशिप सेंटर उसका हिंदी है, उसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो मसूरी में किया गया है, जहाँ पर जो है आई से I S जो होते हैं, I S उनको ट्रेनिंग दिया जाता है। रूस के यंतर शिपयार्ड में निर्मित भारतीय नौसेना के सातवें फ्रिगेट को लॉन्च किया गया, जिसका नाम है the seventh frigate of the Indian Navy built at Yantar shipyard in Russia was launched name. इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है I N S Tushil. Option A इसका सही उत्तर है। I N S Tushil इसका सही उत्तर है। P one one three five point six वर्ग के सातवें भारतीय नौसेना के युद्धपोत को रूस के कलिनिनग्राद के यंतर शिपयार्ड में रूस में भारतीय दूत जो वर्तमान में है डी बाला वेंकटेश वर्मा की उपस्थिति में लॉन्च किया गया। तुशील एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है रक्षक यानी कि ढाल। तो कहाँ पे बनाया जा रहा है तुशील को? तो इसे रूस में बनाया जा रहा है, जो भारतीय नौसेना के लिए लॉन्च किया गया है और ये पी ग्यारह पैंतीस दशमलव छः वर्ग के सातवां फ्रिगेट है।
आगे बढ़ते हैं। देश का पहला open air rooftop theatre हाल ही में कहाँ खोला गया? Where was country's first open air rooftop theatre recently open? तो यह खोला गया है दोस्तों मुंबई में। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। रिलायंस रिटेल के प्रीमियर शॉपिंग मॉल में जियो वर्ल्ड ड्राइव में देश का पहला ओपन एयर रूफटॉप थिएटर खोला गया है। यह एक खास तरह का सिनेमा घर होगा जहां लोग अपनी कार में आकर और उसमें बैठकर फिल्म देखने का लुत्फ उठा सकते हैं। पीवीआर द्वारा संचालित जियो ड्राइव इन थिएटर में एक बार में 290 कारें लग सकती है, यानी कि लोग इस थिएटर में आएंगे, अपनी गाड़ी लगाएंगे और गाड़ी में बैठकर ही सिनेमा का लुत्फ उठाएंगे। और एक बार में कुल कितनी गाड़ियाँ लगाई जा सकती हैं? तो 290। समझ रहे होंगे कि पहली बार ऐसी सुविधा विकसित की गई है भारत में, और कहाँ पे? तो मुंबई में। अगला है, किस मेट्रो को आवास और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवा और यात्री संतुष्टि के लिए सर्वश्रेष्ठ मेट्रो का पुरस्कार दिया गया? Which metro has received the best metro award for best passenger service and passenger satisfaction by ministry of housing and urban affairs? तो यह इसका आंसर होगा दोस्तों Delhi metro. Delhi metro rail corporation यानी डीएमआरसी को सर्वश्रेष्ठ यात्री सेवाओं की संतुष्टि के साथ मेट्रो श्रेणी के तहत जो है आवास और शहरी मामले मंत्रालय के द्वारा award for excellence in urban transport से सम्मानित किया गया है। आवास और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा हाल ही में स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों के विपणन के लिए सोन चिरैया लोगो को लॉन्च किया गया है। तो इसे भी आपको याद रखना है कि एक सोन चिरैया लोगो लॉन्च किया गया है आवास और शहरी मामले मंत्रालय के द्वारा स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों के विपणन के लिए। वर्तमान में आवास और शहरी जो मंत्री हैं उनका नाम है हरदीप सिंह पुरी। हाल ही में उत्तराखंड के किस उत्पाद को जीआई टैग दिया गया है? ऑप्शन है कुमायूं चूरा तेल, कचाई नींबू, मंजूषा चित्रकला, नवार जो चावल। तो we recently which product of Uttarakhand has given has been given GI tag? तो इसका आंसर है दोस्तों कुमायूं चूरा तेल। अब देख रहे होंगे कुमायूं चूरा ऑयल को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। उत्तराखंड के सात प्रोडक्ट्स को है जो एक साथ जीआई टैग दिया गया है, वो है उत्तराखंड का आइपन, उसके बाद है दोतिया धान, आप देख रहे होंगे रिंगल क्राफ्ट है, टाटा तमता प्रोडक्ट है, और मंसूरी राजमा है, कुमायूं चूरा तेल है और उत्तराखंड का तुलमा है। तो ये सब जो प्रोडक्ट है जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। इसके अतिरिक्त मणिपुर के कचाई नींबू को जीआई टैग दिया गया था, भागलपुर के मंजूषा चित्रकला को जीआई टैग दिया गया था और केवल के केरल के जो नवारा चावल है उसको जीआई टैग दिया गया था। अगला प्रश्न है, काहिरा मिस्र में आयोजित विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में अंडर 14 में किस भारतीय ने जो है स्वर्ण पदक जीता है? तो किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों? उनका नाम है तजामुल इस्लाम। तो जम्मू कश्मीर श्रीनगर की रहने वाली है तजामुल इस्लाम, जिन्होंने काहिरा में आयोजित विश्व किक बॉक्सिंग में जो है स्वर्ण पदक जीता है। श्रीनगर के तजामुल इस्लाम ने जो है अंडर 14 उसमें स्वर्ण पदक जीता। वहीं बिहार की सारण की रहने वाली पल्लवी राज ने जो है अंडर सिक्स श्रेणी में जो है सिक्सटीन श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता है।
दोनों यहाँ पे को याद रखना है कि पल्लवी राज का संबंध बिहार के सारण जिले से है और तजामुल इस्लाम का संबंध श्रीनगर से है। तजामुल इस्लाम जो ने जो है अंडर 14 में और पल्लवी राज ने अंडर 16 में जो है स्वर्ण पदक जीता है। और यह जो विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप है वह कहाँ आयोजित किया गया था? यह काहिरा मिस्र में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, किसानों के अनाजों को हवाई मार्ग से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के उद्देश्य से कृषि उड़ान 2.0 योजना का क्रियान्वयन किस किस प्लेटफॉर्म के द्वारा किया जाएगा? तो हाल ही में जो है कृषि उड़ान योजना 2.0 शुरू किया गया है, जिसे केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ने कृषि उत्पादों की आवाजाही और हवाई मार्ग से सुगम बनाने के लिए कृषि उड़ान 2.0 की शुरुआत की। कृषि उत्पादों के परिवहन के संबंध में सभी हितधारकों को सूचना प्रसार की सुविधा प्रदान करने के लिए ई कुशल, जिसका फुल फॉर्म है Krishi Udan for sustainable holistic agri logistic नाम से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी विकसित किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि ई कुशल एक प्लेटफॉर्म विकसित किया जाएगा, किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह कृषि उड़ान योजना 2.0 से है। कृषि उड़े देश का आम नागरिक 2.0 शुरू किया गया है, जिसका मूल उद्देश्य यह है कि किसानों के अनाजों को हवाई मार्ग से एक स्थान से दूसरे स्थान पर शीघ्र अतिशीघ्र पहुंचाया जा सके, ताकि किसानों के उत्पादों की जो क्षति है वह कम से कम हो सकेगी। इसका जो मूल इस पर फोकस रखा गया है 2.0 में, उसमें जो पूर्वोत्तर भारत के जो स्टेट्स है उनको फोकस रखा गया है। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या इक्कीस की ओर। कथन है, सोलहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन रोम इटली में आयोजित किया गया और इसका विषय पीपल प्लेनेट प्रॉस्पेरिटी था। तो इन निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है दोस्तों? Which of the following statement are true? The sixteen G twenty summit was held in Rome Italy. It was its theme was people planet and prosperity. Both statements are correct. इसका आंसर होगा दोस्तों दोनों ही कथन सही है। जी ट्वेंटी क्या है? एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए एक प्रमुख वैश्विक मंच है। इस समूह में दुनिया की कुल जीडीपी का 80 प्रतिशत प्रतिनिधित्व करता है और वैश्विक व्यापार का यह 75 प्रतिशत प्रतिनिधित्व करता है। यदि बात करें आबादी की, वैश्विक आबादी का जो है 60 प्रतिशत रखता है। 2022 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन इंडोनेशिया में और 2023 में इसका आयोजन जो है वह भारत में किया जाना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कर्नाटक के हलक्की जनजाति की तुलसी गौड़ा को पर्यावरण की सुरक्षा में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया और कर्नाटक के ट्रांसजेंडर मंजम्मा जोगाती को लोक नृत्य में जो है उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, पद्म पुरस्कार 2021 हाल ही में सम्मानित किया गया, जिसमें दो व्यक्ति काफ़ी महत्वपूर्ण रही और चर्चा में रही। उन दोनों को मैंने इस प्रश्न में डाला है, आप देख सकते होंगे। उनका नाम है तुलसी गौड़ा और दूसरे का नाम है मंजम्मा जोगाती। तुलसी गौड़ा एक आदिवासी समूह से बिलोंग करती है। वह आदिवासी समूह है हलक्की, जो कर्नाटक की जनजाति है और ये पर्यावरण के स्पेशलिस्ट के रूप में इन्हें जाना जाता है और पर्यावरण की सुरक्षा में इनका योगदान काफ़ी रहा है। और मंजम्मा जोगाती एक ट्रांसजेंडर है जो कर्नाटक की रहने वाली है, उन दोनों को जो है पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों दोनों ही कथन सही है, इसका आंसर है उपयुक्त दोनों कथन सही है। विभिन्न क्षेत्रों के कुल 119 लोगों को पद्म पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, जिसमें सात पद्म विभूषण, दस पद्म भूषण और 102 पद्मश्री पुरस्कार थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पुस्तक द प्रॉमिस के लिए वर्ष 2021 का बुकर पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा की गई? Who has been announced to be given the Booker Prize for the year 2021 for the book The Promise? पुस्तक द प्रॉमिस के लिए किसे दिया जाएगा बुकर पुरस्कार 2021? उनका नाम है डेमन गलगुड। दक्षिण अफ्रीका के उपन्यासकार एवं नाटककार डेमन गलगुड को उनके उपन्यास द प्रॉमिस के लिए बुकर पुरस्कार 2021 प्रदान किया जाएगा। बुकर पुरस्कार की शुरुआत भी आप याद रखें कि यह साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है और इसकी शुरुआत 1969 से हुई थी। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में शीर्ष स्थान किसे प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर है सिंगापुर विश्वविद्यालय। Who topped as the QS Asia University ranking 2022? तो सिंगापुर यूनिवर्सिटी इसका सही उत्तर है। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में हम देख लेते हैं कि पहले स्थान पर कौन है, तो पहला स्थान पर है सिंगापुर का राष्ट्रीय विश्वविद्यालय और दूसरे स्थान पर है पेकिंग विश्वविद्यालय जो कि चीन का है। यदि बात करें इस रैंकिंग में भारत के विश्वविद्यालय की, तो आईआईटी बॉम्बे को बयालीसवां रैंक में स्थान मिला और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली यानी आईआईटी दिल्ली को पैंतालीसवां रैंक मिला। यानी भारत में टॉप कौन किया, तो भारत में जो टॉप पे था वह था आईआईटी बॉम्बे, इसे भी आप याद रखेंगे। विश्व में टॉप कौन किया, सॉरी एशिया में टॉप पे कौन है, तो वह है सिंगापुर का राष्ट्रीय विश्वविद्यालय। पच्चीसवां प्रश्न है, किस राज्य के द्वारा जनसेवक एवं जन स्पंदन योजनाओं की शुरुआत की गई है? Which state launched Jan Sevak and Jan Spandan scheme? तो हाल ही में कर्नाटक सरकार के द्वारा यह दो योजनाएँ शुरू की गई है। अब देखते हैं उनका एक्सप्लेनेशन क्या है। जनसेवक लोगों को सरकारी सेवाओं को आसानी से प्राप्त करने के में मदद करने के लिए एक पहल है। इसके तहत लोग अपने दरवाजे पर यानी अपने घर पर ही छप्पन प्रकार की सेवाएँ जो सरकारी सेवाएँ हैं वो प्राप्त कर सकते हैं। जनस्पंदन एक एकीकृत लोक शिकायत निवारण प्रणाली है जिसके माध्यम से सरकार नागरिकों के लिए किसी भी सरकारी योजना या सेवा के बारे में शिकायतें प्राप्त करने के लिए वन स्टॉप सेंटर प्लेटफॉर्म है। यानी कि एक सरकार के द्वारा एक नंबर दिया गया है, यानी आपको कोई भी शिकायत हो तो आप उस नंबर पर सरकारी सेवा से जुड़े शिकायत कर सकते हैं जन स्पंदन योजना के तहत। और जनसेवक योजना के तहत आप घर बैठे ही सरकारी सेवा का लाभ उठा सकते हैं। कर्नाटक सरकार के द्वारा ये दो महत्वपूर्ण योजनाएँ हाल ही में शुरू की गई है। दोनों का नाम आपको याद रखना है, जनसेवक और जन स्पंदन। वर्तमान में कर्नाटक के मुख्यमंत्री जो है वह बासवराज बोम्मई है, ये भी आप याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने पद्म पुरस्कार 2020 प्रदान किया। इसमें से किस केंद्रीय मंत्री को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित नहीं किया गया है? अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, जॉर्ज फर्नांडिस, मनोहर पर्रिकर। दोस्तों, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज और जॉर्ज फर्नांडिस इन तीन व्यक्तियों को पद्मा अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है, जबकि मनोहर पर्रिकर को यह सम्मान नहीं दिया गया है। उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। पद्म विभूषण असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। पद्म भूषण उच्च श्रेणी की विशिष्ट सेवा के लिए और पद्मश्री का पुरस्कार किसी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। तीनों का क्षेत्र अलग अलग है दोस्तों। पद्म विभूषण जो है असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए, पद्म भूषण उच्च श्रेणी में विशिष्ट सेवा के लिए और पद्म पद्मश्री जो है किसी विशेष क्षेत्र में विशेष सेवा के लिए दिया जाता है। वर्ष 2020 में कुल एक सौ इकतालीस व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया, जिसमें सात को पद्म विभूषण, सोलह को पद्म भूषण और एक सौ अठारह व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया है। यदि बात करें मनोहर पर्रिकर जी को, तो इन्हें पद्म विभूषण नहीं बल्कि पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपको याद रखना है। अरुण जेटली भारत के पूर्व वित्त मंत्री थे, सुषमा स्वराज जो भारत के पूर्व विदेश मंत्री थी और जॉर्ज फर्नांडिस जो भारत के पूर्व रक्षा मंत्री थे और मनोहर पर्रिकर भी भारत के पूर्व रक्षा मंत्री एवं गोवा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी logistic ease across different states यानी लीड्स रिपोर्ट 2021 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन है? Which is the best performing state in logistic ease across different state LEADS report 2021 released by ministry of commerce and industry. इसका आंसर है दोस्तों गुजरात। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। लीड्स रिपोर्ट जो है वह मूल्य निर्धारण की प्रतिस्पर्धात्मक बुनियादी और ढांचा सेवाओं में उपलब्धता जैसे मानदंडों पर आधार किया जाता है और इसका उद्देश्य राज्यों को उनके रसद से संबंधित बुनियादी ढांचों में सुविधा के लिए नीति प्रदान करने को प्रोत्साहित करना है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा लीड्स रिपोर्ट की शुरुआत 2018 में की गई थी। इस रिपोर्ट में हरियाणा और पंजाब क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर है। तो आपको याद रखना है, पहला स्थान गुजरात, दूसरा स्थान हरियाणा और तीसरा स्थान जो है वह पंजाब को प्राप्त हुआ। यह किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है लीड्स रिपोर्ट? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। वर्तमान में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री जो है उनका नाम है पीयूष गोयल, इसे भी आप याद रखेंगे। पीयूष गोयल वर्तमान में वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। निम्नलिखित में से किस शहर को शिल्प और लोक कला श्रेणी के तहत यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क 2021 में शामिल किया गया है? Which of the following city has been included in the UNESCO creative cities network 2021 under the crafts and folk arts category? Answer है इसका दोस्तों श्रीनगर। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क 2021 में 90 देशों के दो सौ पंचानवे शहर शामिल है। जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी जिसे श्रीनगर है, जो कि श्रीनगर है, को शिल्प और लोक कला की श्रेणी के तहत यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है।
इससे पहले सूची में भारत के मुंबई और हैदराबाद शहर को जो है अक्टूबर 2019 में शामिल किया गया था। इस सूची में शामिल होने के लिए श्रीनगर के साथ जो है ग्वालियर का नाम भी भेजा गया था, लेकिन ग्वालियर को सिलेक्ट नहीं किया गया और श्रीनगर को सिलेक्ट कर लिया गया। तो ये देखा जाए कि वर्तमान में जो है भारत के कौन कौन से शहर जो शामिल है इस सूची में, तो मुंबई, हैदराबाद और श्रीनगर इस सूची में शामिल है। और इस सूची में नब्बे देशों के लगभग दो सौ पंचानवे जो शहर हैं उनको शामिल किया गया है यूनेस्को के क्रिएटिव सिटी नेटवर्क सूची में। और किस क्षेत्र पे जो शामिल किया गया है श्रीनगर को, तो यूनेस्को के क्रिएटिव सिटी में शिल्प और लोक कला की श्रेणी में शामिल किया गया है श्रीनगर को, जो कि जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी है। जम्मू कश्मीर के ग्रीष्मकालीन राजधानी यदि श्रीनगर है तो जम्मू कश्मीर की जो शीतकालीन राजधानी है वह दोस्तों वह जम्मू है। यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है और इसका स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में किया गया था दोस्तों। 1946 में यूनेस्को की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वह पेरिस में है। हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम द्वारा जारी पहले ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? What is the rank of India in the first global drug policy index 2021 released by harm reduction consortium? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि यह पहली बार जारी किया गया है किस संस्था के द्वारा, तो हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम के द्वारा। इस सूची का सूचकांक का नाम है ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स। इसमें भारत को दोस्तों अठारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम नेटवर्क का एक वैश्विक कंसोर्टियम है जिसका लक्ष्य है वैश्विक रूप से वॉर ऑन ड्रग्स की चुनौती को चुनौती देना, नुकसान कम करने वाली सेवाओं तक पहुंच बढ़ाना और नुकसान में कभी नुकसान में कभी सभी के लिए दोस्तों संसाधनों को बढ़ाने की वकालत करना। यह इंडेक्स दवा नीतियों और उनके क्रियान्वयन का एक डेटा संचालित वैश्विक विश्लेषण है। इस इंडेक्स में चौहत्तर अंक के साथ नॉर्वे को पहला स्थान और छियालीस अंकों के साथ भारत को अठारहवां स्थान प्राप्त हुआ। तीस देशों की सूची में दोस्तों भारत को अठारहवां स्थान प्राप्त हुआ है और पहले स्थान पर दोस्तों कौन है, तो वो नॉर्वे है। नॉर्वे पहले स्थान पर है और भारत का स्थान इसमें अठारहवां है ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 में। तीसरा प्रश्न है, an economist at home and abroad a personal journey के लेखक कौन है? Who is the author of book an economist at home and abroad a personal journey? इसके लेखक है शंकर आचार्य, ऑप्शन बी। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और भारत सरकार के पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार डॉक्टर शंकर आचार्य ने एक किताब लिखी है। उस किताब का नाम है an economist at home and abroad a personal journey. आगे बढ़ते हैं, नवंबर 2021 में किसे नौसेना का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the next chief of navy in November 2021? इसका आंसर है दोस्तों आर हरि कुमार, ऑप्शन ए।
देखते हैं कि नौसेना प्रमुख एडमिरल करमवीर सिंह के सेवानिवृत्त होने के बाद आर हरि कुमार को भारत के 25वें नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। आर हरि कुमार जो है वर्तमान में जो है पश्चिमी नौसेना के कमान के flag officer commanding officer in chief थे। श्री हरि कुमार को पद्म विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल और विशिष्ट सेवा मेडल से भी नवाजा जा चुका है। तो हाल ही में जो आर हरि कुमार बने हैं नौसेना के 25वें प्रमुख बने हैं, नंबर भी आप याद रखेंगे, 25वें प्रमुख बने हैं नौसेना के आर हरि कुमार। नौसेना दिवस दोस्तों प्रतिवर्ष 4 दिसंबर को मनाया जाता है, इसे भी आप याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किस संगठन ने अपना पहला वैश्विक हैकथॉन हार्बिंगर 2021 इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन आयोजित किया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, यह जरूर पूछा जाएगा आने वाले एग्जामों में कि which of the following organisation organised its first global hackathon Harbinger 2021 innovation for transformation. इसका उत्तर है भारतीय रिजर्व बैंक, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका आंसर है। आरबीआई ने डिजिटल भुगतान के विषय पर अपना पहला वैश्विक हैकथॉन आयोजित किया है। स्मार्टर डिजिटल पेमेंट्स थीम के साथ हार्बिंगर 2021 इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन जो है प्रतिभागियों को एक ऐसे संसाधनों की पहचान और विकास करते हुए देखेगा जिनमें डिजिटल भुगतान को कम सेवा वाले लोगों के लिए सुलभ बनाने, भुगतान को आसानी और उपभोक्ता, उपभोगकर्ता के अनुभव को मजबूती, मजबूत करने की क्षमता होगी। तो यह किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो आरबीआई के द्वारा। आरबीआई की स्थापना जो है वर्ष 1935 में की गई थी और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो मुख्यालय है दोस्तों वह मुंबई में है, इसे भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए के ढांचे के समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश बन गया है? Which of the following country has become the 101 country to sign the framework agreement of International Solar Alliance? इसका उत्तर है ऑप्शन ए अमेरिका। अमेरिका जो है आईएसए में शामिल होने वाला 101वां देश बन गया है। नवंबर 2015 में पेरिस में संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन के 21वें सत्र यानी कॉप 21 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के आरंभ की घोषणा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद ने की थी। इस गठबंधन में अमेरिका जो है शामिल होने वाला 101वां देश बन गया है। तो आपको याद रखने हैं कि आईएससी की स्थापना भारत और फ्रांस के सहयोग से 2015 में की गई थी कॉप 21 बैठक के द्वारा जो पेरिस में आयोजित किया गया था। आईएसए का मुख्यालय जो है भारत के हरियाणा के गुरुग्राम में है और आईएसए के वर्तमान महानिदेशक जो है वो अजय माथुर है। इन सब बातों को आपको याद रखना है। अगर बात करें कि आईएसए की, तो आईएसए एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मुख्यालय भारत में स्थित है और पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत के नेतृत्व में किसी संगठन की शुरुआत की गई है और अमेरिका उसका सदस्य रूप के रूप में बना है।
कॉप ट्वेंटी सिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान भारत द्वारा इलेक्ट्रिक वाहनों पर कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया गया? Which web portal on electric vehicle was launched by India during COP twenty six? Bharat के प्रधानमंत्री जब कॉप ट्वेंटी सिक्स में बैठक में भाग ले रहे थे तो उन्होंने जो है ई अमृत पोर्टल को लॉन्च किया। तो यह भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया है ई अमृत पोर्टल, जो कि इलेक्ट्रिक वाहनों पर आधारित है। ई अमृत जो इलेक्ट्रिक वाहनों से संबंधित सूचनाओं के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन पोर्टल है, जहां इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने, उनकी खरीदगी करने, निवेश के अवसरों, नीतियों, सब्सिडी इत्यादि के बारे में समस्त जो भ्रम है उसे दूर करेगा। किस देश के सेना प्रमुख जनरल प्रभु राम शर्मा को जो है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्र भारतीय सेना के जनरल के मानद पद से सम्मानित किया है? Which country's army chief general Prabhu Ram Sharma was honoured by President Ramnath Kovind with the honorary rank of general of army Indian army? तो यह जो देश है वह देश है दोस्तों नेपाल। नेपाल के जो प्रमुख जनरल है जिनका नाम है प्रभु राम शर्मा, उन्हें भारतीय सेना के जनरल की मानद पद से सम्मानित किया गया है। प्रभु राम शर्मा से पहले 2019 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जो है नेपाल के थल सेना प्रमुख जनरल पूर्णचंद थापा को जो है भारतीय सेना के मानद जनरल की उपाधि से नवाजा था। नवंबर माह में भारतीय थल सेना प्रमुख जनरल मकुन मनोज मुकुंद नरवणे जी को नेपाल के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने जो है नेपाल की सेना के जनरल मानद उपाधि से प्रदान किया था। दोनों बातें आपको याद रखनी है कि भारत के थल सेना प्रमुख को नेपाल के मानद से सम्मानित किया गया है और नेपाल के थल सेना प्रमुख को भारत के मानद से सम्मानित किया गया है। भारत के मनोज मुकुंद नरवणे जो कि थल सेना प्रमुख है उन्हें सम्मानित किया गया है और नेपाल के जो थल सेना के प्रमुख है प्रभु राम शर्मा उन्हें भारत के जो है सेना के जनरल के मानद पद से सम्मानित किया गया है। आगे बढ़ते हैं। सौ वर्ष पहले चोरी हुई अन्नपूर्णा की मूर्ति को हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश से प्राप्त किया है? तो from which country has Uttar Pradesh government recently received the Annapurna idol that was stolen hundred years ago? यानी सौ साल पहले जो है अन्नपूर्णा की मूर्ति चोरी हो गई थी और यह वापस से उत्तर प्रदेश सरकार को मिला है कनाडा से। कनाडा सरकार ने जो है उत्तर प्रदेश सरकार को सौ साल पहले चोरी हुई अन्नपूर्णा की मूर्ति को लौटा दिया है। वाराणसी से चुराई गई अन्नपूर्णा मूर्ति कनाडा से वापस मंगाई गई है और इसे वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर में स्थापित किया गया है। इस मूर्ति की ऊंचाई मात्र सत्रह सेंटीमीटर है, चौड़ाई नौ सेंटीमीटर है और मोटाई चार सेंटीमीटर है। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को हाल ही में राष्ट्रीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 प्रदान नहीं किया गया है? तो रवि कुमार दहिया को, मिताली राज को, सुनील छेत्री को जो है हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है, जबकि शिखर धवन जी को जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार नहीं बल्कि अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
खेल जगत में अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों और कोच को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने खेल पुरस्कारों से सम्मानित किया है, जिनमें 12 खिलाड़ियों को खेल रत्न यानी मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, 35 को अर्जुन पुरस्कार, 10 को द्रोणाचार्य और 5 को ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से विजेताओं को जो है 25 लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है और शिखर धवन को जो है इस वर्ष जो है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। फुमियो किशिदा को हाल ही में किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो वह हाल ही में बने हैं जापान के। Fumio Kishida has been re-elected as prime minister of Japan. इसका आंसर ऑप्शन बी जापान है। अभी आगे देख लेते हैं अन्य देशों के प्रधानमंत्री। वियतनाम के प्रधानमंत्री कौन है? फाम मिन चिन है। सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली शियन लुंग है। इंडोनेशिया के प्रधानमंत्री जोको विडोडो, सूडान के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक और रोमानिया के प्रधानमंत्री जो है वो है निकोलाई सिका। इसे भी आप याद रखेंगे। आगे देखते हैं, संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स शक्ति 2021 का छठा संस्करण किन दो देशों के मध्य आयोजित किया गया? The sixth edition of joint military exercise X Shakti 2021 was held between which two countries? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी भारत और फ्रांस। भारत और फ्रांस की संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स शक्ति 2021 का छठा संस्करण फ्रांस के सैन्य स्कूल ड्रैगू ईगन में आयोजित किया गया। भारत और फ्रांस के बीच में दोस्तों शक्ति युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जाता है, जो कि दोनों देशों के थल सेनाओं के बीच में है। और भारत और श्रीलंका के बीच में मित्र शक्ति, भारत और इंडोनेशिया के बीच में जो है गरुड़ शक्ति आयोजित किया जाता है। भारत और मलेशिया के बीच में दोस्तों हरुमय शक्ति का आयोजन किया जाता है। आप इसे याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने सड़क दुर्घटना पीड़ितों के लिए रक्षक सड़क सुरक्षा पहल की शुरुआत की है? Which of the following state government has launch Rakshak road safety initiative for road accident victims? तो यह शुरुआत जो की है यह उड़ीसा सरकार के द्वारा की गई है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। उड़ीसा की राज्य सरकार ने सड़क दुर्घटनाओं के पहले उत्तरदाताओं को प्रशिक्षित करने के लिए रक्षक नाम की एक पहली सड़क सुरक्षा पहल की शुरुआत की है। रक्षक पहल का आयोजन वाणिज्य और परिवहन विभाग के द्वारा जो है डायचे गेसेलशाफ्ट फॉर इंटरनेशनल जुसामेनबेरिड और Indian Red Cross Society Odisha राज्य शाखा के सहयोग से किया गया है। तो आप इसे याद रखेंगे कि यह किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। तो रक्षक नामक एक सड़क सुरक्षा पहल की शुरुआत उड़ीसा सरकार के द्वारा की गई है हाल ही में। उड़ीसा के वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है नवीन पटनायक, इसे बस आप याद रखें। अगला है, नवंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस पनडुब्बी को प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी पनडुब्बी के रूप में शामिल किया गया है? Which of the following submarine has been inducted as fourth submarine under project 75 in November 2021? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी दोस्तों, आईएनएस वेला। प्रोजेक्ट 75 के तहत फ्रांस से भारत को स्कॉर्पियन क्लास की छठी जो छः पनडुब्बियाँ मिलनी है, जिसमें से चौथी पनडुब्बी जो मिल चुकी है भारत को अब तक मिली चौथी पनडुब्बी जो है मेड इन इंडिया के तहत मझगांव डॉकशिप में बिल्डर्स लिमिटेड मुंबई में बनी है। प्रोजेक्ट 75 के लिए भारत ने फ्रांस के मेसर्स नेवल ग्रुप के साथ समझौता किया था। तो चौथी जो पनडुब्बी मिली है उसका नाम है I N S वेला, जो कि प्रोजेक्ट 75 के तहत है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हराकर पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप जीता। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के रूप में डेविड वार्नर को चुना गया। Which statement is true regarding जो है ICC men's T twenty world cup 2021। Australia won the T twenty world cup for the first time by defeating New Zealand. David Warner was selected as the player of the tournament. Both the statements are correct. इसका उत्तर है दोस्तों दोनों कथन सही है। ऑस्ट्रेलिया ने जो है पहली बार यह खिताब जीता है और उसने न्यूजीलैंड को हराया है और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के रूप में डेविड वार्नर को चुना गया है। भारत ने जो है 2007 में पहली बार जो आयोजित किया गया था टी ट्वेंटी विश्व कप उससे जीत लिया था। 2014 में भारत उपविजेता रहा था और दो बार जीतने वाली टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने वाली एकमात्र टीम है वह है वेस्टइंडीज, जिसने 2012 और 16 में टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था। इस बार इसका आयोजन संयुक्त रूप से जो है संयुक्त अरब अमीरात और ओमान में किया गया था। टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का आयोजन जो है वह ऑस्ट्रेलिया में किया जाना है। ये सब बातें आप याद रखेंगे। इस पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप में सबसे ज़्यादा जो रन बनाया था वह बाबर आजम ने बनाया था, आप इसे याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को उनकी पुस्तक दिल्ली अ सोलिलोक्यू के लिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को which person was awarded JCB literacy award for his book Delhi a soliloquy? इसका आंसर है option C M Mukundan. M Mukundan ji को जो है उनकी पुस्तक के लिए दिया गया है जेसीबी साहित्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस। मलयालम लेखक एम मुकुंदम को उनकी पुस्तक दिल्ली या सोलिलोक्यू के लिए जो है जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। इस पुस्तक का अंग्रेजी में अनुवाद फातिमा ई वी और नंद कुमार जी के द्वारा किया गया है, इसे आप याद रखेंगे। अंडर 23 विश्व कप चैंपियनशिप में 50 किलोग्राम वर्ग में किस भारतीय खिलाड़ी ने रजत पदक जीता? Which Indian player won silver medal in 50 KG category in under 23 world cup wrestling championship? तो आपका आंसर है शिवानी पवार। अंडर 23 विश्व कप चैंपियनशिप का आयोजन बेलग्रेड सर्बिया में किया गया था और भारत ने इस प्रतियोगिता में जो है एक रजत और चार कांस्य पदक अपने नाम किया। कुल पाँच पदक भारत ने जीते, जिसमें कि एकमात्र जो रजत पदक जीतने वाली खिलाड़ी थी वो है शिवानी पवार। अन्य व्यक्तियों को देख लेते हैं, दिव्या काकरान, निशा दाहिया, राधिका और अंजू ने जो है कांस्य पदक जीते थे और शिवानी पवार ने जो है इसमें रजत पदक जीता था। यह कहाँ आयोजित किया गया था? अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप तो बेलग्रेड सर्बिया में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत ने किस वर्ष तक सेवा क्षेत्र में जो है एक ट्रिलियन डॉलर के निर्यात का लक्ष्य रखा है? तो by which year India has set target exporting one trillion dollar in service sector. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 2030। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अनुसार तो भारत 2030 तक जो है एक ट्रिलियन डॉलर सर्विस एक्सपोर्ट के लक्ष्य को हासिल करने के लिए तैयार है। नई दिल्ली में service export promotion council global service conclave 2021 के अनुसार जो है सेवा क्षेत्र लगभग 2.6 करोड़ लोगों को रोजगार प्रदान करता है और भारत के कुल वैश्विक निर्यात में 40 प्रतिशत इसका योगदान है। तो एक ट्रिलियन डॉलर सर्विस एक्सपोर्ट का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। वर्तमान में भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल। सात नवंबर से 9 नवंबर के मध्य छठे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? Where was six international Dharma Dhamma conference 2021 organise from seven to nine November. तो यह जो आयोजन किया गया था नालंदा विश्वविद्यालय में किया गया था, बिहार में। बिहार के नालंदा जिले के राजगीर में अवस्थित नालंदा विश्वविद्यालय में छठे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन का उद्घाटन भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी के द्वारा किया गया। इस सम्मेलन का थीम था कोविड संक्रमण के बाद विश्व व्यवस्था के निर्माण में जो है धर्म धर्म परंपराएँ। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन का आयोजन 2012 में जो है सांची विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में किया गया था। वहीं पांचवा जो सम्मेलन का आयोजन किया गया वो राजगीर स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में ही किया गया था। तो दोनों ही आपको याद रखना है कि पांचवा पिछले वर्ष हुआ था 2019 में और 2021 में भी इसका आयोजन नालंदा विश्वविद्यालय में किया गया है, छठा अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन। हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा भाषा संगम पहल एवं भाषा संगम मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है? तो Bhasha Sangam initiative and Bhasha Sangam mobile app were recently launch by which ministry. इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय के द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत जो है भाषा संगम पहल की शुरुआत की गई। इसके तहत जो 22 भारतीय भाषाओं में रोजमर्रा में उपयोग की जाने वाली वाक्यों को बच्चों को सिखाया जाएगा। तो आप जानते होंगे कि भारत की जो आठवीं अनुसूची है भारतीय संविधान की, उसमें 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। उन्हीं उन्हीं 22 भाषाओं में जो है भारत के जो बच्चों को, स्कूल में बच्चों को जो है रोज़मर्रा में उपयोग की जाने वाले वाक्यों को सिखाया जाएगा, ताकि यदि एक जगह से दूसरे जगह बच्चे जाते हैं तो वहाँ पे उनको भाषा संबंधित समस्या ना हो। और यह किस पहल के तहत शुरू किया गया है? तो एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत यह शुरू किया गया है भाषा संगम पहल शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। वर्तमान में भारत के जो शिक्षा मंत्री है उनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, आप इसे याद रखेंगे।
आज़ादी का अमृत महोत्सव मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में शुरू किया गया है? आज़ादी का Amrit Mahotsav mobile app launch by which ministry? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है वह मोबाइल ऐप संस्कृति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। केंद्रीय संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है ताकि भारत की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ समारोह से संबंधित सभी सूचनाओं तक सभी एकल बिंदु पहुंच को सक्षम किया जा सके। तो एक ऐप है जिसके माध्यम से जो पचहत्तरवीं वर्षगांठ से संबंधित जो भी कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं उसके विषय में जानकारी मिल सकेगी। देश की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य पर पचहत्तर सप्ताह पूर्व आज़ादी का अमृत महोत्सव शुरू हुआ। 2021 से सैंतालीस तक के समय के काल को अमृत काल कहा जाएगा। तो ये सब बातें भी आप याद रखेंगे कि पचहत्तर सप्ताह पूर्व जो यह शुरू किया गया था अमृत महोत्सव, क्योंकि इस वर्ष जो है भारत की आज़ादी का पचहत्तरवीं वर्षगांठ था और अमृत काल के रूप में जाना जाएगा 2021 से दो हज़ार सैंतालीस तक के काल को। राजभाषा के नए महासचिव के रूप में कौन नियुक्त किए गए हैं? तो which has been appoint as the new secretary general of Rajya Sabha. इसका आंसर है प्रमोद चंद मोदी। पीसी मोदी को हाल ही में जो है राज्यसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ये सीबीडीटी के पूर्व अध्यक्ष पीसी मोदी को राज्यसभा का नया सचिव बनाया गया है और वह पी पी के रामाचर्लुल यूल जी का स्थान लेंगे। सत्यनारायण प्रधान जी को जो है हाल ही में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के नए महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है और संजय कुमार मिश्रा जी है जो वर्तमान में श्रम प्रवर्तन जो प्रवर्तन निदेशालय प्रमुख है, तो आप इसे याद रखेंगे। पीसी मोदी जी ने जो है पी पी के रामाचार्युलू जी का स्थान लिया है। सत्यनारायण प्रधान जो है जो एनसीबी के महानिदेशक हैं, महासचिव बनाए गए हैं और श्रम प्रवर्त मिश्रा जी को जो है प्रवर्तन निदेशालय का जो है वह प्रमुख बनाया गया है। हाल ही में किस उद्देश्य से जो है हर घर दस्तक अभियान की शुरुआत की गई? For what purpose Har Ghar Dastak Abhiyan has been started recently? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई है ताकि कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण का विस्तार किया जा सके। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा विशेष रूप से घर घर जाकर के कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए हर घर दस्तक अभियान की शुरुआत की गई है, जिसके तहत जो स्वास्थ्यकर्मी हैं वह घर घर जाकर टीका स्वास्थ्यकर्मियों द्वारा घर घर जाकर टीकाकरण किया जाएगा और कम कवरेज वाले जिलों में जो है टीकाकरण वाले लोगों की जो दर में है उसमें वृद्धि की जाएगी। तो इसी के साथ नवंबर माह का part-1 यहाँ पर समाप्त होता है। हम लोग मिलते हैं पार्ट-2 में जल्द ही, और उसके बाद हम दिसंबर से जुड़ा हुआ ऑब्जेक्टिव प्रश्न वो लेकर आएंगे। फिर इस सीरीज़ को जो है वीकली कंटिन्यू रखा जाएगा। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। अक्टूबर महीने का और नवंबर महीने का आज ही आपको अपलोड कर दिया जाएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का धन्यवाद।